Hello student, this is Lomas Gandhi. Welcome to our YouTube channel Let's Learn From Home. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Electric Circuit, इसके टाइप्स और Electric Circuit को बनाते कैसे हैं, उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं और उसको किस तरह से कनेक्ट किया जाता है, ये सब सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Electric Circuit क्या होता है? देखो, जैसा कि वर्ड सर्किट है, ये सर्किट वर्ड जब लोग, जब हम लोग सुनते हैं तो हमारे दिमाग में हमारे घर में जो प्रेजेंट बोर्ड्स वगैरह, इलेक्ट्रिक बोर्ड या स्विच बोर्ड हो-, होता है, उनकी तरफ नज़र जाती है कि उसमें स्विच लगे हुए होते हैं, वो फ़ैन से कनेक्टेड होता है, उनके लिए टीवी का अलग से स्विच होता है, बल्ब के लिए अलग से स्विच होता है, मतलब ये सब सारी चीज़ें समझ में आती है। तो Electric Circuit का मतलब भी यही होता है, ठीक है, कि मतलब एक सिस्टम होगा ढेर सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स का जो कंबाइंड फॉर्म में किसी भी पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करेगा। ठीक है, तो ये जिस तरह से हम लोग कंप्यूटर सिस्टम की बात करते हैं जिसमें सीपीयू, माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, ये सब सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है, तो फिर एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म होता है। उसी तरह से जब इलेक्ट्रिक सर्किट्स में ढेर सारे छोटे-छोटे कंपोनेंट्स आते हैं, वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, तो फिर एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म होता है। मतलब जैसे सर्किट का, जिसको हम लोग कहते हैं कि सर्किट का काम करना, सर्किट तब काम करती है। ठीक है, इस तरह से हमें ये समझना है कि Electric Circuit बनते कैसे हैं, ठीक है, और उनको बनाने के लिए कौन-कौन से कंपोनेंट चाहिए होता है हमें। ठीक है, तो एक्चुअल में Electric Circuit करता क्या है? Electric Circuit in short, Electric Circuit के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है। इसको ऐसे समझिए कि जैसे मान लीजिए हमें अगर चलना है, मतलब गाड़ियों को अगर चलना होता है तो उसके लिए एक अच्छा खासा रोड होना चाहिए, मतलब बहुत अच्छा स्मूथ रोड होना चाहिए। नहीं, जितनी अच्छी रोड होगी गाड़ी उतनी अच्छी स्मूथली चलेगी। मतलब किसी भी चीज़ के चलने के लिए, चलने का मतलब हो गया कि जैसे व्हीकल्स हो गया या साइकिल हो गया या कोई भी गाड़ियाँ हो गई जो चलेंगी, उसके लिए रोड होने चाहिए, रास्ते होने चाहिए। रोड का मतलब यहाँ पे रास्ता से हुआ। अगर रास्ते होंगे नहीं तो वो चीज़ें ट्रेवल नहीं कर पाएगी। उसी तरह से और उस रास्ते को बनाने के लिए, जैसे मान लीजिए अगर आपको एक अच्छा खासा रोड बनाना हो तो उस रोड के बनाने के लिए ढेर सारा मटेरियल चाहिए होगा, जैसे कंक्रीट हो गया आपका, नहीं, और सब भी ब-, बहुत सारी चीज़ें होती है जो रोड के बनाने में हम लोग यूज़ करते हैं। उसी तरह से Electric Circuit होता है। Electric Circuit में फ़्लो कौन कर रहा होता है, रोड पे कौन चल रहा होता है, गाड़ियाँ चल रही होती है। उसी तरह से Electric Circuit इलेक्ट्रिक करंट का पाथ होता है। जिस तरह से हम लोगों के गाड़ियों के चलने का रास्ता रोड कहलाता है, उसी तरह से इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो करेगी वो किसी न किसी थ्रू, किसी से न किसी से तो फ्लो करेगी ना। तो उसके लिए हम, हम लोग एक सर्किट, मतलब हम लोग एक रास्ता बनाते हैं जिसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर पाता है, और उसी के पाथ को हम लोग क्या कहते हैं, Electric Circuit कहते हैं। तो ये एक कंटिन्यूस पाथ होता है, ठीक है, जिससे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रही होती है। ठीक है, तो आप डेफिनेशन से भी इसे समझ सकते हैं। मतलब इन शॉर्ट आप ये इसका डेफिनेशन ये कहेंगे कि ये क्या होगा कि electric current, electric circuit electric current का पाथ होता है, जिस पाथ से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करती है उसको हम लोग, जिस पाथ से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करती है, मतलब इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो करने का जो पाथ है उस पाथ को हम लोग Electric Circuit कहते हैं। और ये पाथ कैसा होना चाहिए, ये पाथ कंडक्टिंग होगा, कंटिन्यूस होगा, कंटिन्यूस कंडक्टिंग होगा, ऐसा नहीं कि बीच में तार है उसके बाद फिर ब्रेक हो गया। और इसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी, वायर्स होंगे, अदर रेसिस्टेंस डिवाइसेस जैसे bulb, electric bulb, TV, refrigerator, आप कुछ भी लोड के फॉर्म में आप कनेक्ट कर सकते हैं। साथ में स्विचेज होने चाहिए, नहीं उसके बाद आपको सोर्स प्रोवाइड करना पड़ेगा, जैसे सेल हो गया, बैटरी हो गया, ठीक है, जिसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है। तो ये पूरा सिस्टम मिलके Electric Circuit को बनाता है। क्लियर है? अब देखो इसके टाइप्स क्या होते हैं। अगर यहीं पे आपको ये पूछा जाए कि Electric Circuit के बनाने के लिए क्या क्या ज़रूरी चीज़ें होती है, तो आप क्या कहेंगे? जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, चार पांच चीज़ें जिनसे Electric Circuit बनेगा, जैसे कनेक्टिंग वायर हो गया, ज़रूरी चीज़ें बता रहे हैं, लगाने का और भी आप तामझाम लगा सकते हैं, लेकिन जो नेसेसरी चीज़ें हैं जैसे कनेक्टिंग वायर्स हो गए, सोर्स हो गया जिसके, उसके प्लेस पे आप सेल, बैटरी वगैरह यूज़ कर सकते हैं, स्विचेज हो गए और लोड मतलब रेसिस्टेंस वगैरह। ये चार पांच चीज़ें जो होती है ये कम से कम चाहिए ही होता है किसी भी Electric Circuit को बनाने के लिए। क्लियर है? चलिए उसके बाद टाइप्स की अगर हम लोग बात करें तो अगर सर्किट काम कर रहा होगा, सर्किट वर्किंग में होगा, तो उसको हम लोग कहेंगे क्लोज सर्किट। जैसे मान लीजिए क्लोज सर्किट में क्या होता है, यहाँ पे स्विचेज के बेसिस पे टाइप्स बनते हैं। अगर मान लो स्विच तुमने, जो स्विच हम लोग यूज़ करते हैं, की जिसको भी कह सकते हैं, अगर की क्लोज होगा तो सर्किट एक्टिव होगा, ब्रेक नहीं होगा सर्किट में, तो वो ऑपरेट करेगा। इस सर्किट को क्लोज सर्किट कहेंगे। क्लोज सर्किट मतलब आप ये समझ लीजिए ऑन वाला सर्किट, जो सर्किट ऑन होगा उसको आप क्लोज सर्किट कह सकते हैं। सर्किट डायग्राम इसका समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने लगा रखा है, कुछ कंपोनेंट्स हमने ले रखे हैं, जैसे हमने बैटरी ले रखा है, स्विचेज मतलब की ले रखा है, बल्ब ले रखा है और कनेक्टिंग वायर से इनको बना लिया हमने। इसमें आपने देखा यहाँ पे स्विच जो है, हम बताएंगे आगे आपको कि स्विच कैसे होंगे, उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होगा। यहाँ पे जो स्विच यूज हुआ है, यहाँ पे बीच में एक डॉट हमने डाला है। इस स्विच का मतलब होता है स्विच ऑन, ठीक है। बाद में हम इसको और अच्छे से समझाएंगे आपको। ओपन सर्किट का मतलब क्या होगा, यहाँ पे स्विच ऑफ होना चाहिए। जब सर्किट हमारा ऑफ होगा मतलब सर्किट ऑपरेट नहीं कर रहा होगा, ठीक है, स्विच इज ओपन या स्विच is of भी आप कह सकते हैं। तो सर्किट हमारा कैसा होगा, ओपन होगा, इसमें सर्किट जल नहीं रहा होगा, मतलब वर्क नहीं कर रहा होगा। और यहाँ पे सिंबल से हमने यहाँ पे की के जगह पे हमने यहाँ पे, ठीक है, डॉट नहीं डाला है इसमें।
इसका मतलब हो गया कि स्विच ऑफ है। ठीक है, ये दो टाइप्स के सर्किट हमारे पास बनेंगे। क्लियर है? चलिए अब देखो यहाँ पे हम लोग जो कंपोनेंट्स यूज़ करेंगे उसके सिंबल क्या होंगे। ढेर सारे कंपोनेंट होंगे, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स होंगे, उसके सिंबल क्या होंगे। कभी-कभी सिंबल भी पूछा जाता है। जैसे एक सेल आपने लिया, ठीक है, सेल, एक इलेक्ट्रिक सेल लिया, तो एक सेल के लिए हम लोग ऐसा सिंबल यूज़ करेंगे सिंगल सेल के लिए। ठीक है, यहाँ पे ध्यान में रखना है कि ये जो बड़ा वाला इंड है ये पॉजिटिव टर्मिनल को इंडिकेट करता है, जबकि छोटा वाला इंड नेगेटिव टर्मिनल। बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल, सेल में दो टर्मिनल होंगे, एक पॉजिटिव, तो पॉजिटिव के लिए हम लोग थोड़ा बड़ा वाला लाइन यूज़ करेंगे और नेगेटिव के लिए थोड़ा छोटा वाला लाइन। क्लियर है? ये हम लोग यूज़ करेंगे सेल के लिए। उसके बाद बैटरी, बैटरी क्या होता है? कम्बिनेशन ऑफ सेल होता है। ढेर सारे सेल जब कंबाइन होंगे तो उसको हम लोग बैटरी कहते हैं। कम्बिनेशन कैसा होगा ये आपके सिलेबस में अभी नहीं है, फिलहाल आप ये समझ लीजिए कम्बिनेशन, ढेर सारे सेल को जब हम लोग कंबाइन करेंगे, आगे आप देखेंगे कि इसके कम्बिनेशन भी दो तरह के होंगे, उस पर हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बस ये समझ लीजिए कि ढेर सारे सेल जब आपस में कनेक्टेड होंगे तो बनेगा बैटरी हमारा। क्लियर है? इसमें देखा आपने एक दो तीन सेल हमने कनेक्ट कर रखे हैं, तो तीन सेल का बैटरी हो गया हमारे पास। उसके लिए सिंपल एक वायर यूज़ करेंगे जो कनेक्टिंग वायर होगा। अब मान लीजिए कभी-कभी सर्किट ऐसे बनाने होते हैं जिसमें जॉइंट वायर यूज़ करना पड़ता है, तो आप सिंपल से एक वायर लीजिए, दूसरा वायर उसे जॉइंट कर दीजिए, तो ये जॉइंट वायर हो गया। उसके बाद कभी-कभी हमें ऐसे वायर यूज़ करने पड़ते हैं जिसमें क्रॉस वायर होता है, बिना जॉइंट किए हुए। जैसे मान लो यहाँ पे हमने एक वायर लिया, ठीक है, और इस वायर से हमने यहाँ पे सर्किट मतलब ऐसा एक कनेक्शन डाल रखा है जिससे ये वाला वायर इस वायर के कंटेक्ट में ना हो, तो इसके लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं जॉइंट वायर। क्लियर है? आगे फिक्स रेसिस्टेंस, जैसे मान लीजिए हमने सर्किट में लोड लोड वगैरह डाल रखा है जिसका रेसिस्टेंस फिक्स होता है, ठीक है, तो वो हो गया फिक्स रेसिस्टेंस। इसके लिए हम लोग ये वाला सिंबल यूज़ करेंगे, एकदम रेसिस्टर का होगा। फिक्स रेसिस्टेंस को हम लोग रेसिस्टर भी कह सकते हैं, जिसका रेसिस्टेंस फिक्स होता है। क्लियर है? आगे एमीटर, एमीटर एक डिवाइस होता है जिससे हम लोग करंट यूज करते हैं। सिंपल इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वोल्ट मीटर से हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करते हैं, सिंपली आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। आपको हमने पहले भी बताया था कि ये बात आपको याद रखना है कि अमीटर, जो ए मीटर होता है जिसे हम लोग करंट मेजर करते हैं, उसको सर्किट में सीरीज में रखते हैं, जबकि वोल्ट मीटर को सर्किट में पैरेलल रखा जाता है। एक चीज़ और, एमीटर का रेसिस्टेंस लो होता है जबकि वोल्ट मीटर का रेसिस्टेंस हाई होता है। ये सवाल भी बनता है कि ऐसा क्यों, तो इसके लास्ट वाले पार्ट में हमने आपको ये भी समझाया है, समझा रखा है। गैल्वेनोमीटर हो गया, गैल्वेनोमीटर को सिंपली हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से गैल्वेनोमीटर को हम लगा रखे हैं। उसके बाद वेरिएबल रेसिस्टेंस की बात करें, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है वेरिएबल रेसिस्टेंस कैसा होता है। वेरिएबल रेसिस्टेंस का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए सर्किट में हमने एक रेसिस्टेंस लगा रखा है, ठीक है, उस मतलब उसका वैल्यू हमें बार बार बदलना होता है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे एक ऐसा रेसिस्टेंस यूज सिंबल यूज़ करते हैं जिसमें इससे ये इंडिकेट हो जाता है कि रेसिस्टेंस ज़रूरत के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं, जिसको रियोस्टेट कहा जाता है, वेरिएबल रेसिस्टेंस का। जैसे मान लीजिए आपने जो फिक्स रेसिस्टेंस लगा रखा है उसके लिए जो सिंबल आप यूज़ करेंगे उसमें एक छोटा सा एरो वाला सिंबल आप यूज़ कर लीजिए, वेरिएबल रेसिस्टेंस हो गया। या मान लीजिए कुछ ऐसा वाला सिंबल यूज़ कर लीजिए, इसका मतलब होता है वेरिएबल रेसिस्टेंस, जिसको रियोस्टेट कहा जा कहा जाता है। ये सवाल एक बार आया भी है बोर्ड में कि रियोस्टेट का सिंबल बताएं, ठीक है। उसके बाद ओपन स्विच यहाँ पे देख लीजिए, स्विच के हम लोग यूज़ करेंगे तो ऐसा भी स्विच यूज़ कर सकते हैं, स्विच या की भी कह सकते हैं आप इसे, ऐसा भी स्विच। ये स्विच का जो साइन यूज हुआ है यहाँ पे देखो ये खुला हुआ है नहीं, तो इसलिए इसको ओपन भी कह सकते हैं। यहाँ पे डॉट नहीं है मतलब ये ओपन है, मतलब ऑफ, ठीक है। और अगर स्विच क्लोज होगा तो क्लोज के लिए हम लोग ऐसा सिंबल यूज़ करेंगे, क्लियर है। ये वाला इसमें इसको ज्वाइन कर देंगे और यहाँ पे आप डॉट डाल सकते हैं अगर ये वाला की आप यूज़ करेंगे। उसके बाद इलेक्ट्रिक बल्ब मान लीजिए आपने यूज़ किया है तो इलेक्ट्रिक बल्ब ये एक तरह का फिलामेंट जैसा सिंबल होता है, वो यूज़ कर सकते हैं, या आप ऐसा भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स हो गए जिसके सिंबल आपको यूज़ करने हैं जो होगा, ठीक है। कभी-कभी डायरेक्ट ये भी एग्जाम में आ सकता है कि आपको नाम दे रखा है, उस इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट के सिंबल लिखने हैं, क्लियर। चलिए, हमने यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट को लिया है और उससे रिलेटेड एक सर्किट बनाया है। जैसे हमने मान लीजिए यहाँ पे वोल्ट मीटर लगा रखा है, ए मीटर लगा रखा है, हमने बैटरी लगा रखी है, स्विच लगा रखी है क्लोज वाली, रेसिस्टर लगा रखा है और वोल्ट मीटर लगा रखा है, क्लियर है। अब यहाँ पे इसको आप ध्यान से देखिए कि ए मीटर को हमने सीरीज में लगा रखा है, बिल्कुल ठीक है। सर्किट में हमने ए मीटर को सीरीज में लगा रखा है, जबकि हमको इस लोड का यानी इस रेसिस्टर में पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है तो हमने वोल्ट मीटर को पैरेलल लगा रखा है, ठीक है। स्विच को हमने लगा रखा है क्लोज वाला, बैटरी लगा रखी है हमने, यहाँ पे तीन सेल वाली बैटरी है और यहाँ पे कनेक्टिंग वायर्स हो गए। इस तरह से आप किसी भी सर्किट को बना सकते हैं। हमने यहाँ पे एक सर्किट आपके लिए भी छोड़ रखा है कि आपको एक सर्किट बनाना है जिसमें दो सेल है, एक रेसिस्टर है, एमीटर है, वोल्ट मीटर है, ठीक है, और क्लोज स्विच के साथ आपको एक सर्किट बनाने हैं, क्लियर है। तो आप लोग ये बनाइएगा, ठीक है। अब लास्ट में एक अच्छा क्वेश्चन बनता है जो हमने आपको बताया भी है कि हमने आपको पहले भी कहा था कि जो अमीटर होता है, ठीक है, एमीटर का रेसिस्टेंस हमें वेरी स्मॉल रखना होता है और वोल्ट मीटर का बहुत लार्ज। आखिर वजह क्या है, क्यों हम लोग एमीटर का रेसिस्टेंस को का, काफ़ी कम रखते हैं? तो आप ही बताओ, एमीटर से मेजर क्या करना होता है? करंट। करंट मेजर कोई भी डिवाइस कब करेगा? जब उससे करंट फ्लो करेगा कि नहीं करेगा? जब करंट फ्लो करेगा। तो करंट जब ज़्यादा फ्लो करेगा मतलब पूरा का पूरा करंट फ्लो होना चाहिए ना कि नहीं होना चाहिए? जब तक पूरा का पूरा करंट फ्लो नहीं करेगा, वो पूरा जितना करंट फ्लो करेगा उतना करंट का रीडिंग देगा। तो हमें पूरा करंट का रीडिंग चाहिए, इसलिए हमें पूरा करंट फ्लो करवाना है। और आप आगे जाके पढ़ेंगे कि जब पूरा करंट फ्लो करने के लिए किसी भी वायर का रेसिस्टेंस मिनिमम होना चाहिए, वेरी लो होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग जो एमीटर का जो रेसिस्टेंस लेते हैं वो नेग्लिजिबल, बहुत लो लेते हैं, ताकि उसमें टोटल करंट फ्लो हो पाए, और टोटल करंट फ्लो हो पाए तो हमें टोटल रीडिंग मिल पाए, मतलब करंट का अच्छा रीडिंग मिल पाए, ठीक है। Should be very small so that it may not change the value of current flowing through the circuit, मतलब सर्किट में जो करंट फ्लो कर रहा है उसका वैल्यू चेंज ना करे, या वो हमेशा टोटल का टोटल करंट रीड कर पाए। उसी तरह से वोल्ट मीटर की बात करें तो वोल्ट मीटर का रीडिंग क्या होगा? वोल्ट मीटर का रेसिस्टेंस वेरी लार्ज होता है, क्योंकि वोल्ट मीटर से हमें मेजर क्या करना होता है, वोल्टेज। वोल्टेज मेजर करना है मतलब करंट मेजर नहीं करना है, ठीक है। तो करंट बिल्कुल नहीं फ्लो करना चाहिए, करंट बिल्कुल नहीं फ्लो करेगा, ये कब पॉसिबल है? जब रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा है कि बहुत कम? बहुत ज़्यादा। तो जब रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा तो बिल्कुल उससे करंट फ्लो नहीं करेगा और एक्यूरेटली वोल्टेज आपको मेजर करके दे देगा। क्लियर है? तो ये रहा आपका, ये इसकी वजह कि एमीटर का रेसिस्टेंस बहुत कम और वोल्ट मीटर का रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा क्यों होता है, ठीक है। ठीक है भाई, तो ये टॉपिक आपका हुआ complete. All the very best, पढ़ते रहिए, धन्यवाद।